अगर आपके घर में भी कोई बिमारी है चाहे डाइबिटीज है हाई प्लड प्रेशर है मुटापा है बाल जड़ते हैं चहरे पर पिंपल्स है कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस वीडियो को पूरा देख लें आप समझ जाएंगे कि आजकल आपके साथ हो क्या रहा है क्य है अगर आपने कारण जान लिया तो आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ही नहीं होगी भारतिय घरों के किचन अद्भुत है हमारी किचन में जितनी भी चीज़ें हैं वह आयुर्वेद में एक ओशदी है आयुर्वेद की किताब अश्टांग हिर्द्यम जिसे हजा शरीर की हर बीमारी सही हो सकती है आज की वीडियो में हम आपको यहीं बताने वाले हैं अगर आप गुड को सही समय पर सही तरीके से खाते हैं तो कैसे आपका शरीर सही ढंग से काम करता है कैसे आपकी डाइबिटीज कैसे आपकी सारी बीमारियां खतम हो सकती है प्लीज आ तो आठिसे सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तो शुरुवात करते हैं बिमारीयों की जड़ से क्योंकि हर बिमारी की कोई जड़ होती है आप इस चीस को नहीं जानते यह सारी बिमारियां एक ही कारण से होती है वो है हमारी श्रीर की गंदगी जो भी हम खाते हैं वो श्रीर में पचने के बाद हमारी आंतों में जाता है अगर वो हमारी आंतों में जमा हो जाए किसी कारण से हमारी श्रीर से बाहर ना निकले तो हमारी श्रीर को कई बिमारियां हो जाती हैं क्योंकि जो भी चीज हम खाते वो सारी चीज़े अल्टीमेटली हमारे खून में मिलती हैं लेकिन डेजेशन खराब होने की वज़े से पेट में पड़ा हुआ खाना सड़ने लगता है और ये सड़ा हुआ खाना सड़ी हुई चीज़ें हमारे खून में मिलने लगती है जिससे खून में गंदगी पैदा हो अगर आपका डैजेशन खराब है तो सारी बिमारियां होंगी ही क्योंकि अल्टिमेटली सारी बिमारियों की जड़ आपका पेट है क्योंकि अगर आपका पेट ही खराब है तो आपका श्रीर स्वस्थ रहे ही नहीं सकता अब पेट को स्वस्थ कैसे करें तो भागवट जी कह आपको गुड खाना चाहिए कई जगे पर गुड को जैगरी कहा जाता है दरसल गुड की काफी प्रॉप्टीज है गुड में एक सबसे बड़ी प्रॉप्टी है कि खाना खाने के बाद जब आप गुड खाते हैं तो यह हमारे खाने को बहुत जल्दी पचाता है अगर गब्रे आपका कभी भी digestion खराब हो जाए तो आपको गड़ खाना चाहिए गड़ खाने का सबसे सही समय क्या है ताकि आपका digestion सही रहे, आपका digestion मजबूत रहे सबसे सही समय है सुबह उटते ही सेवन करना, ठोड़ा सा गड़ सुबह उठते ही खाली पेट अगर आप खाते हैं और उपर से एक गिलास गुंगुने पानी का पीते हैं तो आपकी पेट के सभी प्रॉब्लम सही हो जाएगी कबस की प्रॉब्लम आप एक हफ़ते में खतम कर सकते हैं अगर constipation खतम हो गई तो आपके बाल जड़ने बंद हो जाएंगे आपका high blood pressure नोर्मल हो जाएगा सारी बिमारियां आपके शीर से बाहर निकल जाएंगी तो चलिए अप अच्छे से समझते हैं कि अगर आप सुबह खाली पेट गुड़ खाकर गरम पानी का सेवन करते हैं तो कौन-कौन से बिमारियां आसानी से आप खतम कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं खून की कमी के बारे में आजकल 50% से जादा लोगों में खून की कमी है क्योंकि हमारी बॉड़ी में आईरन की कमी हो जाती है जो खाना हम खाते हैं उसमें आईरन है ही नहीं और जो बरतनों में हम खाना बनाते हैं वो भी आईरन की नहीं है आज कल हम लोग अपने घर में अलमीनियम नोन स्टिक के बरतन इस्तिमाल करते हैं इसी कारण से हमारे खाने में आईरन का कंटेंट कम हो जाता है और बॉड़ी में खून की कमी हो जाती है लेकिन जब आप सुबह खाली पेट गुड़ का सेवन करते हैं तो आपकी बॉड़ी म है उसे आज ही गुड़ आप खिला सकते हैं आप सोचिए छोटे बच्चे को जो अभी पैदा हुआ है उसके लिए गुड़ अगर इतना इंपोर्टेंट है तो हम सभी के लिए कितना फाइदेमंद होगा हमें गुड़ को अपनी जिंदगी में जरूर शामिल करना चाहिए हाई प्लड प्रेशर के रोगियों के लिए गुड़ वर्दान है हाई प्लड प्रेशर में भी सुभे खाली पेट गुड़ खा कर देखें दो से तीन महीने में आपके हाई पीपी की प्रॉब्लम जड़ से खतम हो जाएगी क्योंकि दोस्तो हाई प्लड प्रेशर की बहुत से ऐसे लोग हैं, जो पिछले 15 साल से High BP की दवाई खा रहे हैं. फिर भी उनका High BP नॉर्मल हुआ हि नहीं, कारण ही यहीं है दोस्तों, क्योंकि High BP का जो इलाज है वो आपकी दवाई नहीं है, खुण को पतला करो, क् tidली खुण को पतला करने के लिए कुछ ऐसा खाओ जिससे आपका पेट सही हो इसी कारण से बीमारिया लंबे समय तक चलती हैं गुड को आपको लगातार दो से तीन महीने खाना हैं दोस्तों अगर आपके बाल जटते हैं तो आपको गुड जरूर खाना चाहिए तीन से चार महीने में बालों का जड़ना बिल्कुल ही खतम हो जाएगा दोस्तों अगर इसके लाव आपके चहरे पर पिंपल है तो आपको खाली पेट गुड खाकर गरम पानी जरूर पीना चाहिए क्योंकि चहरे के ऊपर पिंपल निकलने का कारण हमारे खून की गंदगी है अगर आप खाली पेट गुड खाकर गरम पानी पीते हैं तो तीन से चार महीने में आप अपने पिंपल की प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें। इसे दोस्तों के साथ शेयर करना कभी न भूले। अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ना बिलकुल फ्री है। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दें। एक नॉटिफिकेशन बेल है उसे भी दबा दें। ताकि आपके पास हर नई वीडियो की नोटिफकेशन सबसे पहले आए। ठैंक यू सो मुच फॉर वाचिंग आर वीडियो।